वेलकम बैक गाईज लेट एस डिसकस दिस कुश्चन विच गेम इन जेए अडवांस टिन टू तो यह कुश्चन है बाइनेमिल थियोरम के उपर बेस्ट हमको निकालना है कोफिशन्ट ओफ एक्स राइस टू पावर इलेवन और इसमें देखिए यहाँ पे एक से जादा बाइनेमिल टम्स मल्टिप्लाइड है तो मैं इस कुश्चन में यही कॉंसेट डिसकस करूँगा कि अगर एक से जादा बाइनेमिल टम्स होती है तो इस कुश्चन को हम कैसे सॉल करते हैं coefficient of x raise to power n निकालने के लिए तो यहाँ पे तीन बाइनमिल टम्स किवन है अगर एक भी बाइनमिल टम्स होती है अगर मुझे coefficient निकालना होता है तो मैं start करता हूँ general term से तो इसके लिए भी मैं क्या करूँए तीनो की मैं पहले लिखूँगा general term general term के लिए जो मैं formula यूज करूँगा general term of x plus y raise to power n उसके लिए general term लिखते हैं tr plus 1 यह formula होता है हमको पता है तो अब मैं start करूँगा first binomial के लिखूँगा general term उसके लिए मैं r की value ले लूँगा a तो इसके लिए मैं general term लिखूँँगा ta plus 1 अब मैं इसमें लिखता हूँ तो यहाँ पे देखी ncr है यहाँ पे power 4 है तो मैं यहाँ लिखूँगा 4c a our r is a फिर मैं हमेशा second term लिखता हूँ क्योंकि मुझे पता है binomial coefficient में जो नीचे r आता है वो second term raise to power r आता है तो second term है यहाँ पे plus x square तो मैं यहाँ लिखूँगा x square raise to power a फिर मैं लिखता हूँ जो first term है that is our 1 यहाँ पे x है x की power लिखते हैं remaining power remaining power is n minus r तो मैं लिखूँगा 1 raise to power 4 minus a because our r is a तो यह हो गई इसकी general term अब यहाँ पे notice करिए यह जो general term है इसमें 1 का कोई रोल नहीं है क्योंकि 1 की के हम कोई भी power लगाते हैं तो वो 1 के equally होता है तो मैं यह 1 यहाँ से हटा सकता हूँ तो इसकी general term होगी 4 c a second term raise to power a तो यह एक बहुत ही general term बहुत ही useful होती है यह useful होती है 1 plus x raise to power something ठीक है जहाँ पे first term 1 होती है तो उसमें हम सिर्फ second term raise to power लगाते हैं a जो binomial coefficient के यहाँ पे आता है तो यह हम ध्यान रखते हैं ठीक है similar तरीके से मैं general term लिख लूँगा इसकी इसके लिए मैं r को ले लूँगा b तो इसके लिए मैं लिखूँगा tb plus 1 फिर मैं लिखूँगा 7cb second term raise to power b similar to this फिर मैं इसके general term लिखूँगा इसके लिए मैं r ले लूँगा c तो इसके लिए मैं लिखूँगा tc plus 1 that will be 12cc and second term is x raise to power 4 raise to power c तो इस तरीके से मैंने तीनों की general term यहाँ पे लिख ली तो first step हमारा यही होता है हम हमेशा general term लिखते हैं अब देखिए अब next step में हम क्या करेंगे अब मैं बताऊँगा कि हम लिखेंगे general term इसकी क्या general term होगी उसकी general term अब हम यहाँ पे लिखेंगे तो इसकी general term लिखने के लिए basically तरीका क्या है कि इन तीनों general terms को मैं multiply कर दूँगा क्योंकि मुझे पता है जो भी x की term आएगी यहाँ से वो तीनों की terms multiply होके ही आएगी तो इसकी general term जब लिखेंगे तो उसमें हमारी coefficients आएगे 4Ca, 7Cb, 12C, C तो उसको मैं multiply कर लूँगा और जो x की terms आएगी वो x की terms multiply होएगी तो उसमें देखिए x की powers हम add कर सकते हैं तो यह 2a, 3b, 4c तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ x raised to power 2a plus 3b plus 4c यह जो है यह general term represent करती है in multiplication of these three binomial terms तो अब मुझे यही question है मेरा जिस तरह से अब मुझे इसमें निकालना है x raised to power 11 इस general term है तो इस तरह के questions हमने single binomial में काफी किये हैं जिसमें हमको a की variable होता है r तो r हम निकालते हैं वो हम कैसे निकालते हैं वो हम equate करते हैं जो भी x की power होती है उसको equate करते हैं 11 के यहाँ पे लेकिन हमारे पास 3 variable है a, b और c तो अब हम इस question को कैसे approach करेंगे तो वो ही यहाँ पे हमको सीखना है तो देखिए पहली condition जो हम लगाते हैं a, b, c पे वो लगाते हैं binomial coefficients के according a की minimum value 0 हो सकती है और maximum value 4 हो सकती है 4 से जारा नहीं हो सकती और a की value हमेशा क्या होगी integer तो a की value 0 हो सकती है 1 हो सकती है 2 हो सकती है 3 हो सकती है और 4 हो सकती है b पे में condition लगाऊँगा कि b की minimum value 0 होगी maximum value 7 c पे में condition लगाऊँगा c की minimum value 0 होगी maximum value 12 और यह सब a, b, c की values में क्या ले सकता हूँ integer ले सकता हूँ तो अब इस equation को हम solve नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसमें 3 variables हैं, तो एक equation है, तो हम solve कैसे करेंगे mathematically, उसके लिए हम क्या करते हैं, different values of ABC put करते हैं, और हम बाकी values उसके हिसाब से लेते हैं, थाकि हमको sum कितना आना चाहिए, 11 आना चाहिए, ठीक है, तो मैं उसके लिए एक table बना ले पहले 0 put करेंगे, फिर 1, 2, 3, 4, तो हमेशा क्या करते हैं, एक जो variable होता, उसकी values put करते हैं, फिर उसके according बाकी दो variable में बनाते हैं, equation, और फिर हम दूसरे variable की values put करते हैं, फिर तीसरे variable की value हम निकालते हैं, तो यह एक lengthy process है, लेकिन यहाँ पे इस question में अगर आप notice करेंगे, तो यहाँ पे notice करें, यह 2a है, यह even term है, 4cb क्या है, even term है, तो मुझे एक odd term दिख रही है, 3b, और right side में भी मुझे दिख रहा है 11, तो मैं b की values put करना start करता हूं, क्योंकि मुझे यहाँ पे देखिए, एक थोड़ी सी धर मैं आपको बताऊंगा, कि एक क्या important चीज निकल क भी होई नहीं सकता, तो b की value हम 0 नहीं लेंगे, अब मैं put करता हूं, b की value 1, हमको maximum 7 तक ही जाना है, अगर मैं b की value 1 put करूंगा, तो यहाँ पे आएगा 3, और 3 को मैं यहाँ ले जाओंगा, तो हो जाएगा 8, तो equation मनेगी 2a प्लस 4c इक्वाल टू 8, यह हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे a की values put करना start करता हूं, a की value मैं पहले put करता हूं 0, तो अगर मैं 0 put करूंगा, तो c की value आएगी 2c equal to 4, c will come 2, तो यह तीन values अगर मैं a, b और c की put करूंगा यहाँ पे, तो sum कितना आएगा, 11 ही आएगा, अब a की value अगर मैं 0 रखता हूं, तो यह values आती हैं, अब a a, b, c क्या होंगे, integers होंगे, तो मैं a की value 1 नहीं put कर सकता, अब मैं a की value 1 नहीं put करूंगा, a की value put करूंगा 2, तो a की value जब मैं यहाँ पे 2 put करूंगा, तो आएगा 2c equal to 2, तो वो value मैं ले सकता हूं, तो b की value अभी भी 1 ही है, क्योंकि हम यह equation solve कर रहे हैं, a की value मैं put तो C की value आजाएगी 1 अब मैं A की value put करता हूँ 3 अगर मैं 3 put करूँगा फिर से क्या आएगा ये 1 आजाएगा C की value आजाएगी half integer नहीं है वो भी अभी भी तो वो भी ये value हम नहीं ले सकते तो B की value 1 के लिए फिर मैं A की value put करूँगा 4 अगर A की value 4 put करूँगा तो ये आएगा 0 तो C की value आजाएगी 0 तो ये value भी हम ले सकते हैं because they are all integers और वो इस condition को satisfy कर रहे है अब A की value मैं 4 से जादा put नहीं कर सकता क्योंकि A की maximum value क्या है 4 तो इसके आगे हम इसको solve ले नहीं करेंगे तो B की value 1 के लिए ये solutions आगे B की value 0 के लिए कोई भी solution नहीं आया था अब मैं क्या करूँगा B की value अगर मैं 2 put करता हूँ यहाँ पे तो ये time even हो जाएगी ये इदर जाएगी तो ये odd minus even that will become odd तो फिर से ये equation हमको satisfy नहीं करेगी अब मैं यहाँ पे B की next value put करूँगा 3 तो ये आएगा 3, 3's are 9 तो ये 9 यहाँ पे जाएगा तो 11 minus 9 is 2 तो ये जो equation बनेगी 2A plus 4C equal to 2 वो equation मैं बना सकता हूँ क्योंकि ये भी even number है और ये दोनों भी क्या है even number है तो इसमें मैं 2 cancel out कर दूँगा तो ये आएगा A plus 2C equal to 1 फिर से मैं next same process है मैं A की values put करना start करूँगा अब मैं A की value 0 put करूँगा तो C की value half आएगी तो I cannot take A equal to 0 अब फिर मैं A की value 1 put करूँगा तो 2C के आएगा equal to 0 वो हम put कर सकते हैं उससे C की value के आएगी 0 A की value अगर मैं 1 से जादा put करूँगा 2 put करूँगा तो ये negative हो जाएगा तो वो values फिर हम 1 के बाद में A की values ले ही नहीं सकते अब हमने इस तरह से निकाल ली A values B की value 3 put करी अब मैं B की value put करता हूँ 4 तो ये आएगा 12 तो 12 यहाँ लेके जाएगे तो हो जाएगा negative और B की value अगर हम मैं 4 के अलावा 7 तक कोई भी value put करूँगा तो जो equation बनेगी वो बनेगी 2 A plus 4 C is negative लेकिन हमको पता है A और C अगर positive है तो 2 A plus 4 C तो negative होई नहीं सकता तो इसका मतलब यह है कि basically ABC की जो values हो सकती है there are total 4 set of values जो हम ले सकते हैं जिसके लिए ये equation satisfy करेगी तो ये हमने यहाँ तक question solve कर लिया अब हमको निकालना है coefficient जो हमको question में पुछावा है coefficient निकालना है तो ये तो हमने ABC की values निकाली जो coefficient होगा वो ये वाला part है इस part में अब मैं क्या करूँगा simply A, B और C की values पूट कर दूँगा तो मुझे मिल जाएंगे coefficient of x raised to power 11 तो coefficient of x raised to power 11 आएगा 0 put करूँगा तो आएगा 4C 0, 7C 1, 12C 2 ये values मैंने put करी फिर ये set of values put करूँगा तो आएगा 4C 2, 7C 1 and 12C 1 फिर ये set of values put करूँगा तो आएगा 4C 4, 7C 1 and 12C 0 फिर last set of values put करूँगा तो आएगा 4C 1, 7C 3, 12C 0 तो इन सबको मैं sum करूँगा क्योंकि यह जितनी भी terms आएंगी यह सब रहे, x raised to power 11 की terms आएंगी तो x raised to power 11 तो common ही आजाएगा तो यह सब क्या है, coefficients है और इन सब को अगर मैं add कर लूँगा तो मेरा answer आजाएगा, वो ही मुझे question में निकालना है, तो यही था इस question का concept, तो तो basically हमने क्या किया, पहले मैंने general term लिखी, sub binomials की फिर मैंने general term लिखी, combined binomials की, वो मैंने ऐसे लिखी, फिर मैंने power को compare किया ABC पर condition लगाई, उसके according मैंने ABC की values यहाँ पर put करी और एक table बना ली मैंने इस तरह से और उस तरह से फिर मैंने निकाल ली coefficients, तो यह था step by step process, अब इसके बाद में सिरफ हमको यह binomial coefficients calculate करने हैं, फिर हमारा answer आजाएगा, उसके लिए जो हम formula use करेंगे, वो use करेंगे, NCR का, यह formula use करेंगे, वो calculation मैं यहाँ पर नहीं करूँगा, वो आप calculation खुद से कर सकते हैं, मैं एक इसके बाद में यह values evaluate कर लेंगे, तो 1, 7, 12C2 आजाएगा, 66 4C2, 6 होता है, 7C1, 7 हो जाएगा, 12C1 क्या हो जाएगा, 12, because NC1 is N, तो similar तरीके से यहाँ पर 4C4 आजाएगा, 1, 7C1 आजाएगा, 7, 12C0 आजाएगा, 1, और 4C1 यह वाली values में मैं यहाँ पर put कर लूँगा, फिर जब मैं इन सबको add कर लूँगा, तो मिल जाएगा coefficient of x raised to power 11 इन सबको अगर आप add करेंगे, तो वो value आएगी 1, 1, 1, 3 ठीक है, तो यह value आएगी, तो इस question का हमारा answer हो गया C, तो इस question में एक बहुत important concept सीखा, जब एक से ज़्यादा bionemals multiplied है तो हम उसमें coefficient of x raised to power something कैसे निकालते हैं, so this concludes the solution of this question and thanks for watching this video